नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल agri akash पे। किसान भाइयों, आपने कभी ना कभी ये ज़रूर सोचा होगा कि केमिकल फर्टिलाइज़र ज़्यादा अच्छा होता है या फिर bio fertilizer यानी jaivik fertilizer ज़्यादा अच्छा होता है। आपने ये कभी ना कभी ज़रूर सोचा होगा, लेकिन आज की इस video में किसान भाइयों हम एक ऐसे किसान भाई से मिलने वाले हैं जिन्होंने दो खेत में धान की फसल लगाई और एक खेत में इन्होंने शुरू से बायो यानी jaivik fertilizer का प्रयोग किया और एक खेत में इन्होंने केमिकल फर्टिलाइज़र का प्रयोग किया हुआ है। तो आज की इस video में हम इनसे जानने वाले हैं कि कौन सा फर्टिलाइज़र ज़्यादा अच्छा होता है, इनकी उसके बारे में क्या राय है, क्योंकि इन्होंने शुरू से लेकर के अंत तक एक फसल में केवल jaivik khad डाली और एक खेत में इन्होंने केमिकल फर्टिलाइज़र डाला हुआ है। तो इन, इनको इसका पूरा अनुभव भी है, तो हम इनसे पूरी जानकारी लेने वाले हैं। तो इस video को आप पूरा देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके लिए खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी ही महत्वपूर्ण video बनाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अपना नाम बताइए आप।
जी, मेरा नाम रोहित है और मैं प्रयागराज उत्तर प्रदेश का रहने वाला हूँ।
जी, ये धान की फसल आपकी है?
जी हाँ, जो कट चुकी है ये मेरी है और ये पीछे वाली जो कटने वाली है ये भी मेरी है।
जी, तो इसमें आपने कौन से खेत में jaivik fertilizer का प्रयोग किया हुआ है, कौन से खेत में केमिकल फर्टिलाइज़र का प्रयोग किया हुआ?
जी, मैं बताना चाहूँगा कि जो कट चुकी है हमारी फसल, इसमें हमने balwan bio dap लगाते वक्त डाला था और उसके बाद 25 से 30 दिनों बाद हमने फिर से balwan bio dap डाला था।
जी जी जी, यानी रोपाई के समय balwan bio DAP डाला।
जी हाँ, रोपाई के वक्त हमने एक बोरी डाला था।
रोपाई के समय कितना डाला था? पचास किलो का।
जी जी, 50 किलो वाली एक बोरी हमने रोपाई के दौरान डाला था।
जी, और दूसरी बार में?
हाँ, दूसरी बार हमने 25 से 30 दिनों बाद एक बोरी फिर से डाला था।
जी, यानी पच्चीस से तीस दिन बाद कल्ले निकलने की अवस्था पे आपने पचास किलो फिर से डाला हुआ है, और दोनों बार जो है आपने balwan bio DAP ही डाला हुआ है।
हाँ जी, वही। जी हाँ। जी जी, balwan bio DAP
और इसके अलावा आपने इसमें कुछ डाला हुआ है?
नहीं, इसके अलावा हमने कुछ नहीं डाला, बस दो ही बार हमने एक लगाते वक्त एक हाँ पहली खाद के रूप में हमने दोबारा एक बोरी दिया था।
जी, पहली खाद के रूप में। जी, और जो पीछे आप देख रहे हैं इसमें आपने क्या फर्टिलाइज़र डाला हुआ है, थोड़ा उसके बारे में बताइए।
हाँ जी, हम बताना चाहेंगे कि ये जो पीछे की हमारी फसल तैयार हो हो चुकी है कटने के लिए, इसमें हमने केमिकल रासायनिक खाद ये dap डाला था।
जी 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 जी, जो मार्केट में dap आमतौर पे आती है।
जी जी, वही वाली।
अच्छा, और पहली खाद के रूप में आपने क्या डाला हुआ था?
पहली खाद के रूप में हमने यूरिया का उपयोग किया था, जो केमिकल वगैरह आते हैं, वही सब।
जी जी जी, और इसके साथ में आपने इसके बाद में भी कुछ डाला हुआ था?
हाँ जी जी, इसके फूल निकलते वक्त हमने फिर से इसमें यूरिया डाला था।
जी, यानी जब बालियाँ निकल रही थी तो उसमें आपने फिर से यूरिया डाला था ताकि जल्दी से बालियाँ निकल जाएं।
हाँ जी जी जी, इसीलिए।
जी, तो अगर ये तुलना करें एक दूसरे से तो इसमें इन्होंने दो बार कल फर्टिलाइज़र डाला हुआ है, वो भी balwan bio DAP, एक रोपाई के समय और एक रोपाई के लगभग बीस से पच्चीस दिन की अवस्था पे जब कल्ले निकल रहे होते हैं।
जी, कल्ले के वक्त।
और जब पीछे वाली फसल की बात करें हम तो इसमें इन्होंने तीन बार फर्टिलाइज़र का प्रयोग किया है। पहली बार इन्होंने dap डाला रोपाई के समय, उसके बाद पहली खाद के रूप में इन्होंने यूरिया डाला और अंतिम बार इन्होंने जब बालियाँ निकल रही थी तब इन्होंने फिर से इसमें यूरिया डाला, तीन बार इन्होंने इसमें फर्टिलाइज़र डाली। तो अब हम इसका एक कंपैरिजन करते हैं, हम ये देखते हैं कि दोनों की हाइट क्या थी और उत्पादन कैसा है। तो हाइट दोनों की क्या है बताइए आप।
जी जी, ये जो पीछे की हमारी फ़सल है, इसके तुलना में हमारा balwan bio dap वाला जो खेत है, उसमें धान जो है हाइट में काफ़ी लंबा है।
जी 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 जी। अच्छा, हाइट में जैसे लंबाई बढ़ गई तो गिरने की भी समस्या आई होगी।
जी जी, गिरा भी नहीं हमारा ये धान जो है balwan bio dap वाला, ये गिर गिरा भी नहीं और कल्ले भी जो इसके हैं ज़्यादा ही हैं।
जी जी जी। अच्छा, दोनों की किस्में भी सेम है?
जी, किस्में सेम है जी।
जी, जैसे कि ये कह रहे हैं कि दोनों वैरायटी सेम है। आमतौर पर देखा जाता है अगर एक वैरायटी दो खेत में हमने लगाई तो दोनों की हाइट बराबर होनी चाहिए। लेकिन जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ये हमारे हाथ में आप देख रहे हैं ये है पौधा, और अगर हम इसको देखें कि इसके साइज से, तो ये देखिए ज़मीन के मुकाबले इससे इसकी जो हाइट है वो ज़्यादा है। ये जो पौधा है आप जो मेरे हाथ में ये देख रहे हैं ये है balwan bio dap का पौधा, और पीछे आप मेरे देख रहे हैं ये है केमिकल फर्टिलाइज़र वाला। और जैसे कि ये बता रहे हैं कि जो केमिकल फर्टिलाइज़र वाला खेत है उसकी हाइट भी कम रही और उसमें इन्होंने ज़्यादा बार खाद भी डाला हुआ है।
जी जी।
और जबकि जो bio fertilizer इन्होंने जो balwan bio DAP का प्रयोग किया हुआ है, इसमें इन्होंने केवल दो बार फर्टिलाइज़र डाला, हाइट भी उसकी बढ़ी। और जब धान की हाइट बढ़ती है, जैसे अपने यहाँ आंधी वांधी इस बार आई थी, दो से तीन बार आंधी आई थी तो पौधा गिर जाता है, लेकिन इसका जो तना था वो तना भी मजबूत रहा और हाइट भी इसकी ज़्यादा थी और पौधा भी नहीं गिरा हुआ है।
जी जी। जी।
जैसे कि आपने balwan bio DAP वाला धान काट लिया है तो आपको उत्पादन मिलने की किसमें ज़्यादा उम्मीद है?
जी, उत्पादन भी balwan bio dap में ही लग रहा है, इसलिए कि कल्ले इसमें ज़्यादा हुए और धान भी बहुत अच्छा, बालियाँ भी अच्छी हो गई हैं इसमें।
जी जी जी। जैसे कि ये भाई साहब बता रहे हैं, अगर किसान भाइयों आप देखना चाहें तो मैंने इसके ऊपर दो वीडियो और भी बनाए हुए हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। जब शुरुआती दौर में पहली बार रोपाई के बाद, जब इन्होंने रोपाई के समय जो खाद डाली हुई थी, उसके बाद हमने जब देखा हुआ था तो उसमें ज़्यादा शाखाएं थी। जैसे कि ये भी कह रहे हैं कि ज़्यादा शाखाएं इसमें देखने को मिली हैं, तो balwan bio DAP इन्होंने जब डाला उसमें ज़्यादा शाखाएं देखने को मिली, हाइट भी ज़्यादा हुई, लेकिन पौधा गिरा नहीं।
जी।
और जैसे कि ये कह रहे हैं कि इनको उत्पादन भी ज़्यादा मिलने की उम्मीद है।
जी, बिल्कुल मिलने की उम्मीद है, इसलिए कि बालियाँ जो हैं बहुत ही बेहतर हैं और चमकदार हैं और कल्ले ज़्यादा होने की वजह से।
जी जी जी। तो जैसे कि उन्होंने कहा, मैं उसका कम शब्द में उसको बताऊं तो कि हाइट जो है किसान भाइयों ज़्यादा हुई, balwan bio DAP के पौधे की हाइट ज़्यादा हुई, लेकिन वो आंधी आने पे भी गिरा नहीं, पौधा मजबूत रहा। और अगर मैं बात करूँ किसान भाइयों की, जो यहाँ पे इन्होंने डाला हुआ है, ये देखिए जो रासायनिक खाद है, इसमें आप देखेंगे तो कई सारे जो बालियों में दाने हैं, जैसे ये देखिए ये जो है वो निष्क्रिय है, इसमें दाना नहीं है, इसमें भी देखिए दाना नहीं है, ये इसमें कई सारे ऐसे दाने हैं जिनमें किसान भाइयों उसके ऊपर का जो आवरण है वो तो बन गया है, लेकिन अंदर दाना नहीं है। लेकिन अगर मैं यही आपको दिखाऊं कि ये है balwan bio dap का, इसमें आपको देख रहे हैं, ये देखिए इसमें कोई ऐसा आपको दाना नहीं दिखेगा या कोई ऐसी इसमें कील नहीं निकलेगी जिसके अंदर की दाना ना हो। तो इसमें ये तो साफ हो गया कि इसका उत्पादन जो है balwan bio dap वाले का ज़्यादा है। अच्छा, आप हमें ये बताइए, क्या आपने balwan bio dap का पहली बार प्रयोग किया था या आपने इसको पहले भी डाला हुआ है?
जी, हमने मैं बताना चाहूँगा कि हमने इससे पहले भी इसका उपयोग किया था।
जी अच्छा, आपने इसका पहले उपयोग किया था, इसीलिए आपने एक बार एक खेत में इसको डाल करके देखा।
जी जी जी, इसीलिए।
जी, जैसे कि यहाँ किसान भाई ने कहा कि इन्होंने इसका प्रयोग इसीलिए किया, और आप जो balwan bio dap का आपने ये प्रयोग किया था उसमें आप किसान भाइयों क्या सलाह देंगे, आपका रिजल्ट कैसा रहा है?
जी, रिजल्ट भी पिछली बार भी हमने इसका उपयोग किया था, पिछली बार भी अच्छा ही हुआ था।
जी। जी।
फिर हमने सोचा कि चलो ठीक है, बगल बगल में लगा के ट्राई करते हैं कि किसमें कितना उपयोग लाभ मिलता है।
जी।
तो उसके बाद फिर हमने लगाया और इसमें देखा कि कल्ले बहुत ज़्यादा हो रहे हैं, बालियाँ भी बहुत अच्छी हैं और उसके मुकाबले ये बेहतर ही है।
जी, जैसे हमारे किसान भाई ने बताया, balwan bio dap जो है पूरी तरीके से organic fertilizer है और इसका प्रयोग आप हर तरह की फसलों में कर सकते हैं, चाहे आपकी जो फसल है वो धान की है, गेहूं की है, गन्ना की है या फिर आलू की है, चाहे आपकी फसल सब्जी वर्गीय है, चाहे वो अनाज वर्गीय है, चाहे वो फल वर्गीय है या बागवानी है, आप हर जगह पे इसका प्रयोग कर सकते हैं। जैसे मैंने कहा कि balwan bio dap पूरी तरीके से एक organic fertilizer है और इसका प्रयोग आप हर तरह की फसलों में कर सकते हैं। अगर आप इस खाद को ख़रीदना चाहते हैं तो स्क्रीन पे आपको नंबर दिखाई दे रहा है, आप इस नंबर पे कॉल करके अपना ऑर्डर बुक करवा सकते हैं। और जैसे हमारे किसान भाई ने इसका प्रयोग किया, उन्होंने हमें बताया कि balwan bio dap में और केमिकल dap में अंतर जो है किसान भाइयों, कि केमिकल खाद उन्होंने अपने खेत में तीन बार डाली, balwan bio dap अपने खेत में दो बार डाली, और नतीजा जो है कि balwan bio dap का जो पौधा है वो लंबा भी है, गिरा भी नहीं है, शाखाएं भी ज़्यादा निकली हैं और ज़्यादा उत्पादन भी मिला है। जिन्होंने हमने हमें इतनी अच्छी जानकारी दी, इसके लिए इनका बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल पर आप पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।